ओम्शंति एट्त जन्वरी सेवेंटीनाइन अव्यक्तवानी संगम्युग में समान्ता में समीप भवीश सम्मंद में भी समीप आत्माए सर्वके विग्णों का विनाज करने वाले रुहानी पिता शिव बाबा बोले आज बाब डादा चारो औरके विदेशी और देश्वासी बच्चों को दूर होते भी सम्मुक देख सर्व बच्चों को उसमें भी विशेश रूप में विदेशी बच्चों को एक बात के लिए विशेश शाबास दे रहे है क्योंकि कोने कोने में बाप के छीपे हुए बच्चों ने बाप को पहचान निश्चे से बहुत अच्छा जम्प लगाया है भिन्न भिन्न धर्म के परदे के अंदर होते हुए भी सेकेन में परदे को हटाए बाप के साथ सहयोगी आत्माय बन गए लगन में आये हुए विगनों को भी सहेजी पार कर रहे है इसलिए बाप दादा विशेश शाबास देते है ऐसे हिम्मत रखने वाले बच्चों के साथ बाप दादा का सदा सहयोग है हर बच्चे के साथ साथ हर कर्म में बाप का साथ है सभी बच्चों को बाप दादा द्वारा बुद्धी रुपी लिप्ट की गिप्ट मिली हुई है गिप्ट तो सबको मिली हुई है लेकिन उसको कार्य में लाना हर एक के उपर है बहुत पावरफुल और बहुत सहज लिप्ट की गिप्ट है सेकें में जहां चाहो वहां पहुँच सकते हो यह वंडर्फुल लिप्ट तीनों लोकों तक जाने वाली है जैसे ही स्मृती का स्विच ओन किया तो एक सेकें में वहां पहुँच जावेंगे लिप्ट द्वारा जितना समय जिस लोक का अनुभव करना चाहो उतना समय वहां स्थित रह सकते हो इस लिप्ट को विशेश यूज करने की विदी है अमृत वेले केरफुल बन स्मृती के स्विच को यथार्थ रीती से सेट करो तो सारा दिन अटोमेटिकली चलती रहेगी सेट करना तो आता है ना अच्छी तरह से अभ्यासी होना दिव्य बुद्धी रुपी लिप्ट सारे दिन में तहां अटकती तो नहीं है ओथोरिटी होकर इस लिप्ट को कार्य में लगाने से कभी भी यह लिप्ट धोका नहीं देगी वर्तमान संगम्योग की लिप्ट यह दिव्य बुद्धी की लिप्ट है साथ साथ भविश्य स्वर्ग के राज्य की गिफ्ट भी बाब दादा अभी देते है स्वर्ग के गेट की चाबी बाब दादा बच्चों को ही देते है चाबी है अधिकार पन अर्थात अधिकारी बनना अधिकार की चाबी से गेट खुला हुआ है तो नंबर वन अधिकारी कोन बनता अर्थात अधिकार द्वारा गेट पहले कोन खोलता उसको भी अच्छी तरसे जानते हो लेकिन अकेले नहीं खोलते उदगहटन के समय आप भी सभी होंगे न देखने वाले होंगे वा करने वाले होंगे कोन होंगे साथी होंगे न कम से कम ताली बजाने के साथी तो होंगे न खुशियों की पुश्पवर्शा करेंगे न बाब दादा समय की समीपता को देख, हर बच्चे का बाब दादा के साथ क्या समीप सम्मंद है, देख रहे है, अती समीप कोन है और समीप कोन है, और थोड़ा सा दूर से देखने वाले कोन है बच्चों का डबल भविश बाब दादा के सामने आता है, एक संगम्युक का भविश अर्थात बाब समान बनने का भविश और दूसरा फर्स्ट जन्म का भविश अर्थात स्वर्ग का भविश यहां समानता में समीप होंगे और वहां सम्मंद में समीप होंगे जितना यहां समिपता द्वारा सदा साथ है उतना ही मूल वतन में भी ऐसी आत्माई साथ साथ है और स्वर्ग में भी हर दिन्चरिया में समंदका साथ है जैसे यहां तुमी से बोलू तुमी से खेलू तुमी से साथ निभाऊंगा वैसे भविश्य में भी सवेरे के साथ बगीचे में खेलेंगे रास करेंगे पाच्शाला में पढ़ेंगे सदा मिलते रहेंगे और फिर साथ साथ राज्य करेंगे जैसे ब्रह्मा बाप सदा स्वराज करने वाले अर्थात स्व अधिन नहीं लेकिन स्व अधिकारी थे ऐसे ब्रह्मा बाप को फॉलो करने वाले जिनों का सदा संकल्प साकार में है कि स्वराज हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है ऐसे स्वराज करने वाले वहां भी साथ में रा नमबर वन रेगुलर और पंक्च्वल गौडली स्टूडेंट वहां भी साथ साथ पढ़ेंगे, क्योंकि ब्रह्मा बाप नमबर वन गौडली स्टूडेंट है, जो यहां अतिंद्रिय सुख के जूले में बाप के साथ साथ सदा जूलते हैं, वह वहां भी जूले में साथ ज जो यहां अनेक प्राप्तियों की खुशी में नाचते हैं, वह वहां भी साथ साथ रास करेंगे। जो यहां बाप के गुन और संसकार के समीप सर्व सम्मंदों से बाप का साथ अनुभव करते हैं, वही वहां रोयल कुल के समीप सम्मंद में आवेंगे। तो बाप दादा हर एक के नैनों से दोनों भविश्य देखते हैं. फस्ट जन्म में आना ही फस्ट नंबर की प्रालब्ध है. तो विदेशी बच्चे सब फस्ट जन्म में आवेंगे न? इतने सब फस्ट में आवेंगे? फस्ट में कुन आवेंगे? उसकी पहचान विशेश एक बात से करो, वह कोन सी? आदी से अब तक अब अभिचारी और निर्विगन होंगे, विगन आए भी हो तो विगनों को जंप दे, पार किया है वा विगनों के वश ववे है, निर्विगन का अर्ट यह नहीं कि विगन ही नहीं हो, लेकिन विग्ण विनाशक वा विग्णों के उपर सदा विजई रहे यह दोनों बाते अगर आदी से अन्त तक ठीक है तो फर्स जनम में साथी बन सकते है सहेच मार्ग है ना? अच्छा, करनाटक के बच्चे भी आए है यह भी भारत का विदेशी है लंडन से सहेच आ सकते है लेकिन यह बहुत मेनत से आते है इसलिए मेनत का फल प्रत्यक्ष बाप का मिलन हुआ है लगन वाले अच्छे है बच्चों की लगन को देख बाप भी हरशीत होते है सदा इसी लगन के दीपक को बार-बार अटेंशन के गृत से अविनाशी रखना करनाटक के तरप दीप बहुत जगाते भी है जैसे स्तूल दीपक जगाते रहे वैसे अब लगन का दीपक सदा जकता रहे सब अपने को बाप के खुश नसीब बच्चे समझते हो न अच्छा आज तो मिलने का दिन है सभी सिकिलदे बच्चों को स्रेष्ट भाग्य बनाने वाले बच्चों को सदा स्वराच अधिकारी बच्चों को तिलक और तक्तनशीन बच्चों को बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते पार्टियों से मुलाकात 6. जन्वरी 79 1. ब्रामन जन्म की मुख्य परस्नालिटी है प्यूरिटी सदा अपने को मन, बानी और कर्म में संपूर्ण प्यूरिटी की परस्नालिटी वाले अनुभव करते है क्योंकि ब्रामनों की परस्नालिटी ही है प्यूरिटी तो जब ब्रामन जीवन की परस्नालिटी है वह अपने जीवन में अनुभव करते हो जितनी परस्नालिटी होगी उतना ही विशेश आत्माई गाई जाएंगी मुख्य परस्नालिटी प्यूरिटी है ब्रह्मा बाब भी आदी देव वा पहला प्रिंस कैसे बने इस प्यूरिटी की परस्नालिटी के आधार पर वन नंबर की परस्नालिटी के लिस्ट में आए तो फॉलो फादर है ना संसकार ही पवित्रता के है ब्रामन जन्म के संसकार ही पवित्र है इसलिये आजकल के ब्रामनों द्वारा ही किसी भी प्रकार की शिद्ध वा स्रेष्ट कार्य करते हैं, क्योंकि उनों को महान समझते हैं, स्रेष्टता ही पवित्रता है. तो ऐसे ब्रामन जीवन के नीजी जन्म संसकार अपने में अनुभव करते हो, पवित्रता जन्म संसकार बनी है, जैसे कोई के क्रोथ के संसकार जनम से होते है, तो कहते है, चाहते नहीं है, मेरे जन्म के संसकार है, ऐसे यह जन्म के संसकार स्वतही कारिय करते है, कभी स्वपन में भी अपवित्रता के संकल्प नहीं आए इसको कहा जाता है purity की personality वाले इस personality के कारण ही विश्व की आत्माए आज तक नमस्कार कर रही है महान आत्माओं को न जानते भी नमस्कार करते है साधारन को नहीं तो ऐसे महान हो न मोह का बीज है सम्मंद उस बीज को कट करने से सब शिकायते समाप्त माताए सब नश्टो मोह होना जब बात के साथ सर्व समंद जोड लिये तो और किस में मोह हो सकता है क्या बिना समंद के कोई में मोह नहीं हो सकता सदा यह याद रखो जब समंद नहीं तो मोह कहा से आया मोह का बीच है सम्मंद जब बीच को ही कट कर दिया तो बिना बीच के रुक्ष कैसे पैदा होगा अगर अभी तक होता है तो सिद्ध है कि कुछ तोड़ा है कुछ जोड़ा है दोनों तरफ है तो दोनों तरफ वाल लोई को न मन्जिल मिलती न किनारा होता तो ऐसे तो नहीं होना, सब नश्ट मोहा होना, फिर भी शिकायत नहीं करना, कि क्या करे, बंदन है, कत्ती नहीं, जहां मोह नश्ट हो गया, तो स्मृती स्वरूप स्वत्व हो जाते, फिर कत्ती नहीं, मिठता नहीं, यह भाशा खतम हो जाती है, सर्व प्राप्ती हो जाते सदा मनमनाभव रहने वाले मन के बंधन से भी मुक्त रहते हैं अच्छा ओम शांती विदेशी भाई बेहनों के साथ सभी बाप के सदा नियरेस्ट और डियरेस्ट हो क्या समझते हो अपने को अपनी कल्प पहले की प्रालब्ध स्पश्ट सामने है न डबल विदेश आत्माउं का नंबर वार इस संगम युके विशेश पार्ट में विशेश पार्ट जुड़ा हुआ है डबल विदेशी बच्चों को बाप दादा द्वारा विशेश बरदान है कोन सा विदेशी बच्चे जब से जनम लेते हैं तभी पहली घडी में ही बाप दादा द्व विशेश परदान सदा छत्रचाया के अंदर रहने का मिल जाता है जैसे भारत के शास्त्रों में दिखाया है जब स्रीकृष्ण का जन्म हुआ तो जेल में जनम होते हुए भी जब नदी पार किया तो साफी सेप्टी के साधन बन गए तो विदेशी पच्चों को वरदान है कि कैसे भी वातावरन अशुद्ध है कैसी भी जीवन पार्ट देख रहे है लेकिन फिर भी बाप की छत्रचाया पच्चों को सदा सेफ रक्ती आई है और अंततक रखेगी साथ साथ विदेशी बच्चों को बाप के सदा साथ के अनुभव की विशेश मदद है तीसरी बात विदेशी बच्चों को विशेश रूप से जनमते ही सेवा के संसकार का सहयोग है यह भी विशेश ड्रामा नुसार पार्ट मिला हुआ है चोथी बात याद की यात्रा में सहेची अनुभों की खान प्राप्त होने का वर्दान दी विदेशियों को प्राप्त है तो बताओ कितनी लखियेस्ट हो बाप दादा के संगम युगी विशेश अमुल्य रतन ही जिन अमुल्य रतनों द्वारा बाप दादा विश्व में ऐसी रतनों को सैंपल के रूप में रखेंगे इसलिए सदा बाप और सेवा के सिवाई कोई भी बात याद न रहे साथ का अनुभव करते हो शक्ति सेना क्या समझती है? शिव और शक्ति सदा साथ है ना नाम ही है शिव शक्ति शिव शक्ति नहीं जो शिव शक्ति है वह याद के सिवाय रह नहीं सकती कभी कोई कार्य करो तो सदा यह सोचो कि विश्व सेवा के अर्थ निमित्त मात्र यह कार्य कर रहे है इसी को ही कमल पुष्प के समान कहा जाता है तो सभी कमल पुष्प के समान कार्य करते नियारे और बाप के प्यारे बन कर रहते हो पांडव कमल पुष्प के समान है न यह लोग की कार्य भी अनेक आत्माओं को संपर्क में लाने का साधन है क्योंकि इश्वरिय सेवा के लिए संपर्क तो बनाना ही पड़ता है न यही बना बनाया संपर्क मिल जाता है इसलिए डबल कार्य के लिए direction दिये जाते है और जैसे संपर्क आगे बढ़ते जाएंगे संपर्क की आवशक्ता नहीं रहेगी फिर लोग की खड़ा हो जाएगा अलोग की कार्य के निमित बन जाएंगे सभी की यह स्टेज आती है और सदा है यह भी सेवा का चांस समझ कर कार्य करो आस्ट्रेलिया पार्टी आस्ट्रेलिया वालों ने बाप को प्रत्यक्ष करने का संकल्प साकार में बहुत अच्छा लाया है जो अनुभव किया बह अन्य आत्माऊं को भी कराने का जो प्रैक्टिकल रूप दिखाया बह बहुत अच्छा इस विशेश्टा के कारण आस्ट्रेलिया का नंबर बाप दादा के पास नंबर वन में है जिसे गायन है भारत के लिए घर-घर मंदीर जैसे आस्ट्रेलिया वालों के घर-घर में अर्थात जो भी आने वाले है यह सेवा का सबुत देने में घर-घर को मंदीर बनाने में नंबर वन आ रहे है तो आप सब कौन हो गए? मंदीर में रहने वाली चैतन्य मूर्तिया आप सब समझते हो हम नंबर वन है बाप को भी खुशी है ऐसे ही आपको देख कर सब फॉलो करेंगे आस्ट्रेलिया में क्यू सबसे पहले लगेगी? जैसे बाप बच्चों में उमीद रखते हैं तो आप सभी उमीदों के सितारे हो चारो और ऐसे आवाज फैलाओ जो औस्टेलिया का आवाज बारत में पहले पहुँच जाए आवाज तब पहुँचेगा जब बुलंद होगा बुलंद आवाज करने के लिए चारो और से एक आवाज निकले कि हमारा बाप गुप्त वेश में आ गया है जैसे बाप ने आप बच्चों को गुप्त से प्रत्यक्ष किया वैसे आप सब को फिर बाप को प्रत्यक्ष करना है सब शक्तिया मिलकर अंगुली देंगी तो सहेजी हो जाएगा बहुत अच्छे अच्छे रतन है एक एक रतन की अपनी अपनी विशेष्टा है सदा अपने को कल्प पहले वाले रतन समझ कर चलेंगे तो विजय का जन्मसिद्ध अधिकार प्राप्त हो जाएगा विजय रहेंगे अच्छा ओम शान्ति